नमस्कार, आप देख रहे हैं तरंग न्यूज। मैं प्रतिमा पांडे आपके साथ। दोस्तों, आज हम आपको सीधी जिले के पटपरा में हुए एक दर्दनाक हादसे के बारे में बताने जा रहे हैं। यह हादसा गुरुवार को दोपहर 12 बजे हुआ, जिसमें एक युवक की जान चली गई और उसका साथी गंभीर रूप से घायल हो गया। इस घटना ने पूरे इलाके में सनसनी फैला दी है। आइए जानते हैं इस दुर्घटना की पूरी कहानी। यह हादसा तब हुआ जब 27 साल का आशिक सिंह अपनी बाइक पर सवार होकर मऊगंज की ओर जा रहा था। यह वह बिना किसी अनहोनी की आशंका के अपने सफर पर था, तभी अचानक से एक तेज रफ्तार ऑटो ने उसकी बाइक की ओर जोरदार टक्कर मार दी। टक्कर इतनी जबरदस्त थी कि आशिक सिंह की मौके पर ही मौत हो गई। हादसे के बाद पूरे इलाके में अफरा तफरी मच गई। वहां मौजूद लोग तुरंत दौड़कर घायल लोगों की मदद के लिए पहुंचे, लेकिन अफसोस की बात यह है कि आशिक सिंह की जान नहीं बचाई जा सकी। वहीं दूसरा साथी गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे तुरंत सीधी के अस्पताल में भर्ती कराया गया। कमरजी थाना प्रभारी पवन सिंह ने बताया कि मृतक आशिक सिंह पटौहा गांव का रहने वाला था। वह अपने किसी निजी काम से मऊगंज जा रहा था। पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए तुरंत केस दर्ज कर लिया है, लेकिन इस पूरी घटना में सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि टक्कर मारने वाला ऑटो चालक हादसे के बाद ऑटो सहित फरार हो गया। जब पुलिस ऑटो चालक की तलाश में जुटी हुई है, जगह-जगह नाकाबंदी की जा रही है और इलाके के सीसीटीवी फुटेज खंगाले जा रहे हैं। पुलिस ने उम्मीद जताई है कि जल्द ही ऑटो चालक को पकड़ लिया जाएगा और उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। पटौहा गांव में जहां आशिक सिंह रहता था, इस हादसे के बाद शोक में डूब गया है। उसकी मौत से परिवार में कोहराम मच गया है। घर वालों का रो रो कर बुरा हाल है और गांव के लोग इस घटना को लेकर गहरा दुख जताया और प्रशासन से मांग की है कि इस मामले को जल्द से जल्द न्याय मिल सके। गांव के लोग इस हादसे में हादसे से बेहद आहत है। उनका कहना है कि सड़क दुर्घटना में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है और ऐसे हादसों पर नियंत्रण करने के लिए प्रशासन को सख्त कदम उठाने की जरूरत है। यह हादसा हमें बहुत ही महत्वपूर्ण बात याद दिलाता है, सड़क सुरक्षा। जब हम सड़क पर होते हैं, चाहे हम बाइक चला रहे हों या ऑटो या कार, हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि हमारी एक छोटी सी गलती किसी की जिंदगी छीन सकती है। रफ्तार, लापरवाही और यातायात यातायात के नियमों की अनदेखी अक्सर ऐसे हादसों का कारण बनती है। सभी वाहन चालकों से अनुरोध है कि वे बेहतर सड़क पर चलने समय सावधानी बरतें, हेलमेट पहनें और यातायात के नियमों का पालन करें। यह हादसा किसी के परिवार को बिखेरने का कारण न बने, यही हम सबकी कोशिश होनी चाहिए।
आशिक सिंह की मौत ने एक बार फिर से हमें यह सोचने पर मजबूर कर दिया कि सड़क पर सावधानी से चलना कितना जरूरी है। प्रशासन से हमारी गुजारिश है कि जल्द से जल्द ऑटो चालक को पकड़कर सजा दिलाई जाए ताकि पीड़ित परिवार को न्याय मिल सके। आइए हम सब मिलकर इस घटना के पीड़ितों के परिवार के लिए प्रार्थना करें और साथ ही यह भी संकल्प लें कि हम सड़क सुरक्षा के प्रति जागरूक रहेंगे ताकि भविष्य में ऐसी दुर्घटनाओं से बचा जा सके।
क्या हुआ इनके साथ?
ये जो है पटपरा कमरजी से पटपरा आते थे और इनकर जो है तो एक्सीडेंट ऑटो से हुआ।
कहाँ से हैं?
एक कमरजी के हैं।
तो कब?
करीब हमें अब टाइम तो नहीं देख पाए थे सर मगर दस बजे थे उस समय पर।
किससे किसका हुआ?
ऑटो से हुआ था अब बाइक से।
बाइक। बाइक। घटना कहाँ पर हुई?
घटना हुई थी वो संतोष तिवारी के जस्ट खाले बैरियल के पास पटपरा चौराहा।
पटपरा चौराहा।
बने रहें खबरों में लगातार। बहुत बहुत धन्यवाद।
अरे अरे, कहाँ जा रहे हैं? आपके पास घर बनाने के लिए जमीन नहीं है क्या? आपके पास किसी भी दुकान, स्कूल या कोई भी बिजनेस करने के लिए जमीन उपलब्ध नहीं है? तो निराश होने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। हम आपको दिलाएंगे दो सौ रुपए वर्ग फीट से लेकर दो हजार रुपए वर्ग फीट तक आपको, या इससे भी ज्यादा आपको मिलेगा छह रूम और छह फीट की गैलरी का प्लाट मात्र पांच लाख रुपए में या इससे भी सस्ता। रही बात जमीन की, तो डरिए मत, कोई भी विवाद नहीं, कोई भी झगड़ालू जमीन नहीं। आपको मिलेगा एक ऐसा प्लाट जिस पर होगा आपका राज। आइए आपको जल्द जमीन दिलाते हैं, तो संपर्क करिए सीधी में आवासीय प्लाट या खेती करने के लिए या फिर किसी भी बिजनेस को करने के लिए। तो सीधी में कहीं भी प्लाट लेने के लिए जल्द संपर्क करें चौरानवे चौबीस उनसठ अठासी अठहत्तर।